Hello everyone, welcome to Online Pathshala. Today we will see NCERT Class 4th EVS Chapter 3, A Day with Nandu. तो EVS के इस चैप्टर में छोटी सी स्टोरी दी गई है जिसमें कि नंदू के बारे में बताया गया है। और नंदू क्या है आप पिक्चर में देख सकते हो कि हाथी का पिक्चर बना हुआ है। तो नंदू एक हाथी के बच्चे का नाम है। तो इसके बारे में एक छोटी सी स्टोरी दी गई है और इस स्टोरी के थ्रू हमें बताया गया है कि हाथी की लाइफ कैसी होती है और हाथी के बारे में इंफॉर्मेशन दी गई है। तो आइए देखते हैं कि इसमें क्या-क्या दिया गया है। Nandu wakes up. Nandu woke up and opened his eyes. Nandu उठा और अपनी आंखें खोला। For a few seconds he was not sure where he was. कुछ सेकंड के लिए उसे समझ नहीं आया कि वो आखिर है कहाँ। It seemed to him that he was surrounded by a forest of big grey tree trunks. उसे ऐसा लगा जैसे कि वो किसी जंगल में है, उसके चारों तरफ जंगल है और वहाँ बिग ग्रे ट्री ट्रंक्स हैं, यानी कि ग्रे कलर के उसे ट्रीज दिखाई दे रहे थे। ट्री के जो ट्रंक्स होते हैं ना, मोटे मोटे तना जो होता है वो उसे दिखाई दे रहा था और उसे लग रहा था किसी जंगल में है। He blinked his eyes and looked around. वो अपनी पलकों को ऐसे झपकाया। ब्लिंक करना मतलब अपने पलकों को झपकाना, और लुक अराउंड और अपने चारों तरफ देखा। ओ there was अम्मा। ओ वहाँ तो अम्मा है। अम्मा मतलब नंदू की माँ थी वहाँ पर। The grey forest that he had imagined he was in was actually the legs and trunks of his family members. वो जो ग्रे फॉरेस्ट वो इमेजिन कर रहा था जब वो नींद से जगा था, तो वो एक्चुअल में ग्रे फॉरेस्ट नहीं था बल्कि लेग्स थे। किसके? उसके फैमिली मेंबर्स के। लेग्स एंड ट्रंक्स मतलब कि पैर और हाथी का जो सुर होता है ना उसको ट्रंक्स कहा जाता है। तो नंदू के फैमिली मेंबर्स के लेग्स और ट्रंक्स थे वहाँ पे। The sun was overhead and it was getting hot. Sun जो था बिल्कुल सर पे आ गया था और बहुत गर्मी थी। मतलब सूरज जब दोपहर के समय ऊपर आ जाता है बिल्कुल हमारे सर के ऊपर, तो हमें ज़्यादा गर्मी लगती है। नानी माँ trumpet made a loud sound. नानी माँ जो होती है नंदू की, यानी नंदू की मम्मी की भी मम्मी, उसको नानी माँ कहते हैं। जैसे आपकी मम्मी की मम्मी आपकी नानी होती है, उसी तरह से नंदू की मम्मी की मम्मी जो थी वो नंदू की नानी माँ थी। तो नानी माँ ने जोर की आवाज़ निकाली। ट्रम्पेट हाथियों की आवाज़ को कहा जाता है trumpet.
Nani Ma is the oldest in the herd of elephants. जो नंदू की नानी माँ थी वो सबसे ओल्डेस्ट यानी कि बूढ़ी थी पूरे एलिफेंट के झुंड में। हर्ड मतलब झुंड, हाथियों के झुंड को हर्ड कहा जाता है। She started moving towards the jungle. नानी माँ जो थी वो जंगल की तरफ चलना स्टार्ट कर दी। The other female elephants saw her and started to follow her. और दूसरी जो फीमेल एलिफेंट्स थी, फीमेल एलिफेंट्स मतलब कि जो भी मादा एलिफेंट, मादा हाथी यानी कि जो मेल होता है वो जेंट्स होते हैं, लड़के होते हैं, और जो फीमेल होती हैं वो लड़कियां या औरतें उसमें होती हैं। तो यहाँ पे सारे फीमेल एलिफेंट्स थे यानी कि मादा हाथी। तो वो जो है वो नानी माँ को जैसे देखी वैसे ही उनको फॉलो करने लगी, यानी कि उनके पीछे पीछे चल दी। जहाँ नानी माँ चल रही थी तो उन्हीं के पीछे पीछे अब पूरा का पूरा झुंड चल दिया। Nandu also went with them, और नंदू भी उनके साथ चल दिया। When they reached the jungle, the members of the herd started spreading out. और जैसे ही ये लोग जंगल पहुंच गए, जो मेंबर्स थे उस झुंड में वो लोग इधर उधर फैल गए। Each member went to eat her favorite leaves and twigs. जो भी उस झुंड के मेंबर थे वो अपने अपने फेवरेट लीव्स खाना शुरू कर दिए और ट्विग्स यानी कि जो सॉफ्ट तना होता है पेड़ पौधों का उसको ट्विग्स कहा जाता है। तो हाथी जो है वो लीव्स भी खाते हैं और तना भी खा लेते हैं, छोटे मोटे तने को भी उखाड़ करके खा जाते हैं। तो सारे हाथी अपने अपने फेवरेट तना और पत्तियां खाना स्टार्ट कर दिए। After they had eaten the herd moved towards the river. अब जब ये लोग खाना खा लिए तो पूरा जो झुंड था वो रिवर की तरफ चल दिया। The baby elephants enjoyed playing in the water. जो बेबी एलिफेंट्स थे उनको पानी में बहुत मज़ा आ रहा था खेलने में। The mother laid down in the water and mud on the river bank. जो मदर एलिफेंट्स थी नदी के किनारे मिट्टी और पानी में लेट रही थी। Do you know that an adult elephant can eat more than 100 kilograms of leaves and twigs in one day? क्या आपको पता है एडल्ट एलिफेंट मतलब कि जो एलिफेंट बड़े हो चुके हैं वो 100 केजी यानी 100 किलोग्राम से भी ज़्यादा लीव्स और ट्विग्स खा लेते हैं एक दिन में। Elephants do not rest very much. और एलिफेंट्स जो है वो बहुत ज़्यादा रेस्ट नहीं करते हैं। रेस्ट मतलब आराम, तो बहुत ज़्यादा आराम नहीं करते हैं। They sleep for only 2 और 4 आवर्स इन अ डे। वो दिन में जो है 2 या 4 घंटे ही सोते हैं। Elephants love to play with mud and water. Elephants जो हैं उन्हें बहुत अच्छा लगता है पानी और मिट्टी से खेलना। The mud keeps their skin cool. और मड जो होता है, मिट्टी जो होता है, उनके स्किन को ठंडा रखता है।
Their big ears also work like fans. और उनके जो बड़े-बड़े कान होते हैं वो पंखे की तरह काम करते हैं। The elephant flap these to keep themselves cool. और एलिफेंट जो उसे फ्लैप करते हैं, फ्लैप करना मतलब कि हिलाना, तो वो जो है अपने आप को कूल रखने के लिए, ठंडा रखने के लिए अपने कान को हिलाते हैं। तो आप पिक्चर में देख रहे होगे कि हाथियों के जो बच्चे हैं वो कितना एंजॉय कर रहे हैं, एक दूसरे के साथ खेल रहे हैं, सुर में पानी भर के एक दूसरे के ऊपर फव्वारा बना करके डाल रहे हैं। तो सब पानी में बहुत मजे कर रहे हैं। आगे देखते हैं fun and games. Nandu saw his brothers and sisters pulling each other's tail. Nandu ने देखा कि उनके भाई और बहन एक दूसरे की पूंछ खींच रहे हैं। He thought I better not to go near them. वो सोचता है कि मेरे लिए अच्छा है कि मैं उनके आसपास ना जाऊं। What if they fall on me? क्या होगा जब वो मेरे ऊपर गिर जाएंगे। मतलब नंदू डर रहा था कि कहीं मैं उनके पास गया और वो मेरे ऊपर ही ना गिर जाए। I am still small, मैं अभी भी छोटा हूँ। He quietly went and stood near his mother. वो चुपचाप से वहाँ से चला गया और अपनी माँ के पास जाके खड़ा हो गया। Amma gently pushed Nandu towards the water. अम्मा जो है वो धीरे से नंदू को पुश करती है पानी की तरफ। As if she was telling him to go and play. मतलब वो पुश करने का उनका क्या मतलब है कि वो जैसे वो कह रही है कि जाओ और तुम भी खेलो। Nandu love to play in the water. Nandu को भी पानी में खेलना बहुत पसंद था। His cousin were already there. उसके कजन जो थे वो पहले से ही वहाँ पानी में थे। Just as he reached near, a strong fountain of water fell on his head. और जैसे ही वो थोड़ा नज़दीक पहुंचा, एक स्ट्रॉन्ग सा फाउंटेन पानी का फव्वारा जो उसके सर के ऊपर आके गिरा। He got wet, मतलब वेट मीन्स गीला, तो वो भी गीला हो गया। Oh, this was the work of his naughty cousin. Oh, ये तो उसके नॉटी कजन जो थे, भाई बहन जो थे बदमाश, उनका काम था। Nandu join them in the game. और नंदू भी उन्हें उस गेम में ज्वाइन कर लिया। अब वो भी वो गेम खेलने लग गया। Before sunset the herd started back towards the jungle. Sunset होने से पहले झुंड जो है फिर से वापस जंगल की तरफ चल दिया। By then Nandu was very tired. Nandu जो था वो बहुत थक गया था। He settled himself between his mother's front legs and fell asleep as he drank her milk. और नंदू क्या किया, अपनी मदर के फ्रंट लेग्स के बीच में गया और दूध पिया और वहीं पे सो गया। You have read about Nandu and the elephant herd. आप लोगों ने रीड किया भी, पढ़ा नंदू और एलिफेंट के झुंड के बारे में।
An elephant herd has only female and baby elephants. Elephant के जो झुंड होते हैं उनमें सिर्फ फीमेल एलिफेंट होती हैं और उनके बच्चे ही होते हैं, मतलब कि उसमें मेल एलिफेंट नहीं होते हैं। The oldest female is the leader of the herd. और जो सबसे बूढ़ी एलिफेंट होती है वो पूरे के पूरे झुंड की लीडर होती है। A herd may have ten to twelve female elephants and young ones. एक हर्ड में जो है दस से बारह फीमेल एलिफेंट हो सकती हैं और उनके बच्चे हो सकते हैं। Male elephants live in the herd till they are fourteen to fifteen years old. Male elephant जो होते हैं जब तक चौदह पंद्रह साल के नहीं होते तब तक हर्ड में रहते हैं और चौदह पंद्रह साल होते ही वो हर्ड छोड़ करके अकेले रहना पसंद करते हैं। Then they leave their herd and move around alone. फिर वो क्या करते हैं कि हर्ड को छोड़ देते हैं मेल एलिफेंट्स और वो फिर अकेले ही घूमते हैं। Nandu will also leave his herd when he is that old. और नंदू भी अपना हर्ड जो है, झुंड जो है छोड़ करके एक दिन चला जाएगा जब वो चौदह पंद्रह साल का हो जाएगा। Like elephants some other animals also live together in groups. Elephants की तरह और भी कई जानवर ऐसे हैं जो कि ग्रुप में रहते हैं। These animal groups are called herd. और वैसे एनिमल के झुंड को कहा जाता है हर्ड, मतलब झुंड। Animals in herds usually move around together searching for food. और जो एनिमल्स हर्ड में रहते हैं, झुंड में रहते हैं, वो साथ में निकलते हैं खाने की तलाश में। वीडियो के इस पार्ट में बस इतना ही। इस पार्ट में हमने देखा इस चैप्टर का एक्सप्लेनेशन और अगले पार्ट में हम इसी चैप्टर का क्वेश्चन आंसर्स देखेंगे। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Okay, thank you.